दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे वशीकरण के चैनल में आज मैं आपको बनाने जा रही हूं एक ऐसा वशीकरण जो की आपको और आपके प्रेमी को हमेशा के लिए करीब लेकर आएगा अगर आपकी प्रेमी का आपसे दूर चले गई है या फिर आप चाहत हैं अपने प्रेमी को हमेशा के लिए अपने पास रखना आगर आपकी जिंदगी में कोई ऐसा व्यक्ति कैन आता है और ठेधर हमेशा के लिए पास रखना जाते हैं तो आप इस मुशी का रणकावियों कर सकते हैं ऐसी पत्मियां जिनके पती बहुत ही ज़्यादा मूरी हैं कभी-कभी बहुत अच्छे से बेहेव करते हैं लेकिन कभी-कभी बहुत रूप हो जाते हैं या उनकी बात बिल्कुल नहीं मानते किसी और महिदा के दहका मावे में आ जाते हैं ऐसी महिलाएं भी इस उपाय को कर सकती है या ऐसे पती भी इस उपाय को कर सकते हैं जिनकी पत्मियां बहुत गुसा करती है घर का मौहल खराब कर लेती है तलेश करती रहती है इस तरह की महिलाओं के लिए भी इस उपाय को किया जा सकता है तो आईए अपने प्यार का नाम सबसे पहले मान लिजे लड़की का नाम अगर सुनीता है तो उस तरह से लिखिए प्लस का साइन बनाईए और अपना नाम लिख लिखिजे इसके नीचे दोस्तों आपको लिखना है वो मंत्र कि यह आप देख सकते हैं सबसे पहले माने लिखा है प्यार का नाम यानि कि आपकी प्रेमिका का नाम और पिर आपका नाम और नीचे है मंत्र अम काम देवाय वशंपूरू स्वाह इस मंत्र को आपको लिखना होगा इसे आप एक जगे एक कागस पर लिखी जिए और उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों इस कागस में आपको रखना है दस रुपए का सिक्का जहां पर आपने प्लस का साइन बनाया है वहां पर आपको रख देना है और इसके बाद आपको इस कागस को इस तरह से मूर देना है इस तरह से मोरना है कि यह 10 का सिक्का इसके ठीक बीच में रहेगा और दोस्तों यह जो मंत्र मैंने आपको लिखवाया है यह मंत्र आपको सिर्फ 21 बार जो भी पूरी तरह से आपको मोर दें उसके बाद इस मंत्र को आपको सिर्फ 21 बार पढ़ना है और इस कागस के उपर आपको फूकना है जी हाँ, इस पर फूकने के बाद आपको काले धागे की सहायता से इसको पूरी तरह से लपेट देना है और जब आप इस कागस को लपेट रहेंगे उस ताइम पर आपको ये मंत्र पढ़ते जाना है और धागे को इसके उपर लबेटते जाएए जब धागा पूरी तरह से खतम हो जाएगा एक मीटर के करीब मैंने इसमें धागा लिया था एक मीटर धागा आप पूरी तरह से बान दीजिए और उसके बाद आपको धागे को गांट मार देनी है जिससे की आपका और आपकी प्रेमिका का साथ हमेशा के लिए पूरा हो जाएगा हमेशा के लिए आपकी प्रेमिका आपके जीमन में आजाएगी आपके पती आपकी पत्नी जो आपके साथ अच्छे से बरताब नहीं करते हैं वो भी अच्छे से बरताब करने लग जाएगे उनके मन में आपके लिए बहुत ही जादा प्यार जाग जाएगा और आपके जिंदगी की समस्या खत्म हो जाएगी दोस्तों इस उपाय को आप कीजिए यह बहुत सारे हमारे भक्तों ने इस उपाय को किया है और उसके बाद अपने यूट्यूब के जो दर्शक हैं उनके ल करते हैं दोस्तों और अपनी समस्या का हल हमसे ले सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा